Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे, स्टडी करेंगे एक बहुत ही famous poem stopping by woods on a snowy evening. इसको line by line discuss करेंगे, वर्ड टू वर्ड, एक एक शब्द मैं आपको hindi में बताऊंगा। और इस पर मैंने एक और वीडियो बनाया है, पिछले वीडियो को अगर आप देखें तो मैंने इस पोएम की समरी आपको बताई है। Stopping by woods on a snowy evening की समरी मैंने पहले ही बता दी है। आज हम लोग इसको line by line समझेंगे, ओके। इसके बाद ये आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं हम लोग। देखिए, stopping by woods on a snowy evening by Robert Frost. American poet हैं Robert Frost, उन्होंने ही इस पोएम को कंपोज किया है। 1922 में कंपोज किया, 1923 में पब्लिश हुई। ये सब मैंने आपको फर्स्ट वाले वीडियो में बता दिया है, यानी जिसमें मैंने समरी डिस्कस की उसी में सारी चीज़ें मैंने बता दी है। तो Robert Frost यानी जो पोएट हैं, स्पीकर हैं, वो एक बार एक फॉरेस्ट से होकर गुजर रहे थे, कहीं जा रहे थे, अपने लक्ष्य की ओर जा रहे थे। तो रास्ते में उनको जंगल पड़ा, उस जंगल में वो ठहर गए कुछ समय के लिए, उनको बहुत ही सुंदर लगा। तो वही चीज़ यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, उसी जंगल के बारे में बता रहे हैं, ओके। तो चलिए इसका पहला चार लाइन देखिए, और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक फ़ोटो भी मैंने लगा दिया है। तो पहली वन मिनट, तो पहली चार लाइनें आप देखिए इसको। हम्म, whose woods these are I think I know. जंगल से गुजर रहे थे, अपने घोड़े के साथ में थे। तो पोएट कहता है हुज वुड्स these are, ये जंगल किसके हैं, I think I know, और जिसके भी हैं मेरे ख्याल से मैं उसे जानता हूँ। I think मेरे ख्याल से, I know मैं जानता हूँ। ये जंगल किसके हैं, शायद मैं उसको जानता हूँ, या फिर ये जंगल जिसके हैं उसको मैं जानता हूँ। बोलने का तरीका है, आप किसी भी प्रकार से इसको बोल सकते हैं। जिसका ये जंगल है उसको मैं जानता हूँ। कौन कह रहा है? पोएट। पोएट कह रहे हैं हुज वुड्स these are, ये जंगल जिसके हैं, I think मेरे ख्याल से, I know मैं उसको जानता हूँ। His house उसका घर, इज है इन द विलेज गांव में, दो हालांकि हालांकि उसका घर गांव में है, उसका घर यहाँ जंगल में नहीं है, उसका घर कहाँ है? विलेज, गांव में है। हालांकि ये जंगल जिसका है उसका घर विलेज में है, लेकिन मैं उसको जानता हूँ। He will not see me stopping here, वो मुझे नहीं देख पाएगा यहाँ रुकते हुए, वो देख ही नहीं पाएगा कि मैं उसके जंगल में यहाँ रुका हूँ। To watch his woods fill up with snow, और उसके जंगल को देख रहा हूँ बर्फ़ से भरते हुए, यानी उस जंगल में बर्फ़ गिर रही थी, आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो फिर से मैं एक बार इसको पढ़ा देता हूँ, पहले मैं थोड़ा सा बता देता हूँ फिर इसको समझाता हूँ। थोड़ा सा लॉन्ग वीडियो हो जाएगा क्योंकि मैं समझाता ज़्यादा हूँ। जंगल से गुजर रहे थे तो जंगल में रुक गए। अब ये सोचने लगे पोएट कि शायद मैं इस वुड के ओनर को, यानी इस जंगल के मालिक को जानता हूँ, उसका घर गांव में है और वो मुझे देख नहीं पाएगा कि मैं उसके जंगल में यहाँ हूँ और उसके जंगल को देख रहा हूँ, बर्फ़ को देख रहा हूँ, वो नहीं जान पाएगा। वही कह रहे हैं whose woods these are I think I know, ये जिसका जंगल है शायद मैं उसको जानता हूँ। His house is in the village though, हालांकि उसका जो घर है यहाँ नहीं है, विलेज में है, गांव में है। He will not see me stopping here, वो मुझे यहाँ रुकते हुए देख नहीं पाएगा क्योंकि उसका घर तो गांव में है, मुझे कैसे देख पाएगा, नहीं देख पाएगा। To watch his woods fill up with snow, और उसके जंगल में मैं रुक करके बर्फ़ को भी देख रहा हूँ, यानी जो बर्फ़ गिर रहा है, बर्फीली रात है तो वो बर्फ़ नीचे गिर रहा है जंगल में, तो उसको भी मैं देख रहा हूँ, लेकिन वो मुझे ऐसा करते हुए नहीं देख पाएगा। क्यों? क्योंकि उसका जो घर है वो विलेज में है। ओके, तो उम्मीद है चार लाइनें आपको समझ में आ गई होंगी। नेक्स्ट चार लाइन देखिए, my little horse must think it queer. अब पोएट कहते हैं शायद मेरे घोड़े को थोड़ा सा अजीब लगता है। क्वेयर का मतलब विचित्र, Q U double E R queer, queer means अजीब या विचित्र। माई लिटिल हॉर्स, मेरे छोटे घोड़े यानी मेरे प्यारे घोड़े को, मस्ट थिंक इट क्वेयर, शायद थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, विचित्र लग रहा होगा। To stop without a farm house near, कि मैं इस फार्म मतलब यहाँ मैं क्यों रुक गया हूँ, विदाउट ए फार्म हाउस, जहाँ कोई फार्म हाउस नहीं है, कोई घर नहीं है, कोई नगर नहीं है, कोई गांव नहीं है, इस वीरान जंगल में मैं क्यों रुक गया हूँ। शायद मेरा घोड़ा यही सोच रहा होगा, उसको थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि मेरे मालिक यहाँ क्यों रुक गए जब यहाँ कोई फार्म हाउस ही नहीं है।
Near between the woods and frozen lake, इस जंगल और फ्रोज़न लेक यानी कि बर्फ़ की जो घाटी यानी जंगल में बर्फ़ जमी हुई है, तो वही कह रहे हैं फ्रोज़न लेक, यानी एक प्रकार से बर्फ़ की झील बन गई है। तो इस बर्फ़ की झील और जंगल के पास कोई फार्म हाउस नहीं है, फिर भी मेरे मालिक यहाँ क्यों रुक गए हैं? शायद मेरा घोड़ा यही सोच रहा होगा। पोइट कहते हैं the darkest evening of the year, वर्ष की, साल की सबसे लंबी और काली रात है, घनी रात है। एक बार मैं फिर से पढ़ा देता हूँ। My little horse must think it queer, मेरे प्यारे घोड़े को अजीब लग रहा होगा, विचित्र लग रहा होगा। To stop without a farm house near between the woods and frozen lake, कि मैं यहाँ पर क्यों रुक गया जबकि यहाँ वुड्स के किनारे या फ्रोज़न लेक के पास कोई फार्म हाउस ही नहीं। विदाउट फार्म हाउस मतलब के बिना फार्म हाउस, बिना फार्म हाउस के हम रुक गए। अरे कोई घर होता, कोई रहने का स्थान होता तो हम रुकते, ठीक था, लेकिन यहाँ तो कोई फार्म हाउस ही नहीं है, चारों तरफ जंगल और बर्फ़ है, मैं क्यों रुक गया यहाँ, हमारे मालिक क्यों रुक गए? शायद मेरा घोड़ा सोच रहा होगा। The darkest evening of the year, और ये जो इवनिंग है, ये रात है, वर्ष की सबसे गहरी, सबसे काली, सबसे लंबी रात है। ओके, नेक्स्ट चार लाइन देखिए। He gives his harness bells a shake. He मतलब यहाँ पर घोड़े के लिए आया है। वो घोड़ा जो है अपनी सींग को हिलाता है, यानी अपनी गले को, गर्दन को हिलाता है, और उसके आप जानते हैं घोड़े के गर्दन में या फिर सींग में घंटी लगी होती है, तो वो उसको हिलाता है। शायद वो मना कर रहा है कि यहाँ मत रुको। सेक का मतलब हिलाना, बेल्स का मतलब घंटी। He gives his harness bells shake, अपने बेल्स को क्या देता है, हिलावट देता है। अब हिलावट का मतलब हिलाता है उसको, यानी इस लाइन का मतलब ये हुआ वो अपने घंटी को हिलाता है, जो बेल्स लगी हुई है उसको हिलाता है। टू आस्क, और शायद पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, if there is some mistake, क्या कोई गलती हो गई है, पगला उगला गए हो क्या? शायद वो अपने मालिक से घोड़ा पूछना चाहता है कि यहाँ काहे रुक गए, इस वीरान जंगल में क्यों रुक गए, ना तो कोई फार्म हाउस है, ना कोई घर, ना कोई नगर है, क्यों रुक गए, शायद कोई मिस्टेक हो गई है आपसे, यहाँ रुक गए हैं इसीलिए। तो पूछता है घोड़ा, शायद पूछना चाहता है, घंटी हिला रहा है कि मत रुको यहाँ, तो शायद वो यही पूछना चाहता है कि क्या आपसे कोई मिस्टेक हो गई है। द ओनली अदर साउंड्स, घोड़े की जो घंटी है उसके साउंड के अलावा विंडो और डाउनी फ्लैग यानी गिरते हुए बर्फ़ की आवाज़ भी आ रही थी। द ओनली अदर साउंड्स यानी मात्र एक और साउंड, आवाज़ जो थी, the sweep of easy wind, यानी हल्की हल्की हवा चल रही थी, एंड डाउनी फ्लैग, और जो बर्फ़ गिर रही थी सरसर सरसर, उसकी आवाज़। यानी जंगल में दो ही प्रकार की आवाज़ थी, एक तो इजी विंड और डाउनी फ्लैग की आवाज़, यानी कि जो हल्की हवा और बर्फ़ गिर रही थी उसकी आवाज़ आ रही थी, और एक घोड़े के बैल की, दो ही आवाज़ थी। तो घोड़ा पूछ रहा है घंटी हिला करके, मालिक मेरे क्या मिस्टेक हो गई है आपसे, यहाँ क्यों रुक गए? ओके, चलिए नेक्स्ट चार लाइन देखते हैं, और ये आखिरी चार लाइन है। बहुत इजी पोएम था, मैंने आपको समझाने का पूरा प्रयास किया है। द वुड्स आर लवली, अब ये पोएट कहता है कि ये जंगल बहुत ही प्यारे हैं, बहुत ही सुंदर हैं, आकर्षक है, बहुत ही मनोरम है, मनमोहक है। डार्क एंड डीप, बहुत ही घने और बहुत ही काले जंगल हैं, मतलब काली रात है तो जंगल भी काले ही लगेंगे ना, बहुत ही बड़ा जंगल है। But I have promise to keep, लेकिन मैंने कुछ वादे किए हैं, कुछ अपने आप से, अपने आप से, अपने आप को वचन दिया है, मेरा कोई लक्ष्य है, मुझे वहाँ जाना है, इसलिए मैं यहाँ रुक नहीं सकता। हालांकि मैं रुकना चाहता हूँ यहाँ और इस सुंदर दृश्य को देखना चाहता हूँ, लेकिन चूंकि मैंने प्रॉमिस किया है अपने आप से कि मुझे अपने लक्ष्य पर पहुँचना है, and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep, इसलिए मुझे अभी मीलों तक जाना है सोने से पहले, यानी रात होने से पहले। रात तो हो ही गई थी, मतलब सोने से पहले आप कह सकते हैं थोड़ा सा और दूरी तय कर लूँ, अभी लक्ष्य पहुँचने तक मुझे मीलों तक जाना है। तो वही कह रहे हैं मैं रुक नहीं सकता, हालांकि ये जंगल बहुत प्यारे हैं, बहुत सुंदर हैं, मनोरम हैं, लेकिन मुझे अभी miles to go, miles to go, मीलों तक अभी जाना है। ओके, क्योंकि मैंने अपने आप से प्रॉमिस किया है तो मुझे अपने लक्ष्य तक पहुंचना ही है। तो फ्रेंड्स ये पोएम रही, उम्मीद है पोएम आपको पसंद आई। StoppingByWoodsOnASnowyEvening by Robert Frost. मैंने दो वीडियो इस पर बनाया है, एक में मैंने समरी डिस्कस किया और दूसरे में मैंने आपको यहाँ पर टेक्स्ट समझा दिया। अगर आपने दोनों वीडियो देखा, दोनों वीडियो आपने देख लिया, तो उम्मीद है, उम्मीद ही पूरी, मतलब पूरा विश्वास है कि आपको लाइन टू लाइन समझ में आ जा, आ जाएगा। ओके, तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई ज़रा सा भी तो इसको लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, और अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। ओके, और मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी ही नई पोएम के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।